हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है मेरे प्यारे दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डीडी फ्री डिश के 67 e-Auction से जुड़ी। जैसे कि आप जानते हैं डीडी फ्री डिश का 67 e-Auction 13 मार्च 2023 से स्टार्ट हो चुका है, लेकिन 13 मार्च 2023 को डीडी फ्री डिश के टेक्निकल इशू के चलते कोई e-Auction की प्रक्रिया नहीं हुई थी। लेकिन हम बात करें 14 मार्च 2023 को टोटल 11 चैनल स्लॉट ऑन कर चुके थे डीडी फ्री डिश के। और वहीं बात करें 15 मार्च 2023 की तो टोटल 4 चैनल ने स्लॉट ऑन किया है। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि जितने भी न्यूज़ कैटेगरी के चैनल है डीडी फ्री डिश पर, उन सब ने डीडी फ्री डिश को बायकॉट करते हुए अपने चैनलों को e-Auction में पार्टिसिपेट ना करने का फैसला किया है। इसी वजह से डीडी फ्री डिश पर किसी भी न्यूज़ चैनल ने पार्टिसिपेट नहीं किया है। और अगर हम बात करें जी अनमोल सिनेमा की, तो जी अनमोल सिनेमा ने हाई बीट लगा करके अपने स्लॉट को ऑन कर लिया है। और वहीं बात करें दूसरे चैनल की जो 15 मार्च 2023 को अपने चैनल को स्लॉट ऑन कराने में कामयाब रहा है, उसका नाम है एम टी वी बीट्स। और तीसरे चैनल की बात करें तो स्पोर्ट 18 खेल, और चौथे चैनल की बात करें तो जी बाइस्कोप। जैसे कि हम आपको बता रहे हैं, इन टोटल 4 चैनल ने स्लॉट ऑन किया है 15 मार्च 2023 को। तो आज की वीडियो में हम बता रहे हैं कि डीडी फ्री डिश पर इस बार कोई भी न्यूज़ कैटेगरी का चैनल पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। और देखते हैं कि डीडी फ्री डिश पर न्यूज़ कैटेगरी का कौन सा चैनल देखने के लिए मिलने वाला है इस बार e-Auction में, या कोई भी न्यूज़ कैटेगरी का चैनल नहीं मिलेगा। ये तो e-Auction कंप्लीट होने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन आज की वीडियो में सिर्फ इतनी ही जानकारी है कि टोटल 4 चैनल ने स्लॉट ऑन किया है 15 मार्च 2023 को, जो देखने के लिए मिलेंगे 1 अप्रैल 2023 से सभी डीडी फ्री डिश के यूजर्स को। आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसे लगी, आप हमें कमेंट्स करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।